यस, तो जैसा कि आपने थंबनेल से पता कर ही लिया है कि MP high court junior judicial assistant का जो पेपर हुआ था ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर में अभी, तो वो कैंसिल हो गया है। रीज़न क्या था वो अभी हम नोटिस के माध्यम से बताएंगे, और जिन्होंने एग्ज़ाम दिया था तो उनको पता है क्या रीज़न रहा था। काफ़ी लोग ये सोच रहे होंगे सर ये वैकेंसी कब आई थी, तो वैकेंसी 2022 में निकली थी, फॉर्म भराया गया था, पहले पेपर जुलाई अप्रैल ऐसे चलता रहा, फाइनली पेपर की जो डेट आई वो सितंबर में हुआ। ठीक है, अब जब कैंसिल हुआ है तो री एग्जाम होगा, तो री एग्जाम की जो डेट है ना वो 29 दिसंबर रखी है। क्या है, कहां से मैं बोल रहा हूं, क्या रीजन है, तो आप इस नोटिस के माध्यम से समझ सकते हैं। ये वीडियो मैंने आज रिकॉर्ड मतलब 22 तारीख की डेट में ही रिकॉर्ड कर दिया था, बट अपलोड आज किया है। पढ़ लेते हैं नोटिस को। आ, उच्च न्यायालय मतलब हाई कोर्ट मध्य प्रदेश में जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट वर्ष 2022 में 40 पदों हेतु ऑनलाइन भर्ती हुई थी। परीक्षा की जो डेट थी ना वो 21 सितंबर यानी 21/09/2023 में शामिल हुए जो अभ्यर्थी थे उनको सूचित किया जाता है कि उपरोक्त परीक्षा के विषयों में से ऑनलाइन हिंदी टाइपिंग जो 40 अंक की थी परीक्षा में कुछ टेक्निकल एरर आने के कारण ये परीक्षा आपकी निरस्त कर दी गई है। ठीक है, और जैसा जब आपने एग्जाम दिया तो ये टेक्निकल इशू आया था जिसकी वजह से पूरे स्टूडेंट में खलबली थी और स्टूडेंट चाहते थे, लेकिन अच्छी बात है कि फाइनली वही हुआ जो हाँ, क्योंकि गलत था, क्योंकि यहाँ पर आ, पेपर में इतना बड़ा ज़्यादा लेवल नहीं है। 20 नंबर का पेपर होता है, 10 नंबर का कंप्यूटर, 10 का इंग्लिश, बाकी जो टाइपिंग बहुत मेजर रोल प्ले करता है सिलेक्शन में, तो उसी में अगर टेक्निकल इशू है तो कैंसिल तो होना ही था, बट अच्छा है थोड़ा सा अपडेट जल्दी मिल गया। तो अब क्या है, अतः परीक्षा की जो दिवस, परीक्षा का जो डेट है ना वो जितने भी अभ्यर्थी थे वो 29 दिसंबर कर दी गई है। लिखा भी है कि निर्धारित जो तिथि है पुनः आयोजित की जाएगी, लेकिन एडमिट कार्ड आप सभी को पता है कि एग्जाम से 7 दिन पहले डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएंगे। वेबसाइट आपको पता है, तो पहले पेपर दिया था उन्हीं के लिए सारी इन्फॉर्मेशन, बहुत छोटी सी इन्फॉर्मेशन है। अब जो लोग हमारे साथ नहीं जुड़े थे तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि MP high court junior judicial assistant के लिए हमने टेस्ट सीरीज लॉन्च करी थी, फ्री थी, इसका कोई कॉस्ट नहीं है। अगर आपने ज्वाइन नहीं की थी या आपने ज्वाइन की थी फिर से प्रैक्टिस करनी है तो आप ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, वहां से आप करिएगा, आपको फुली मतलब क्या कहते हैं एडवांटेज मिलेगा। बाकी ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं करेंगे, बाकी कोई अपडेट होगा तो हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बता देंगे। तब तक के लिए thank you, शुक्रिया, राधे राधे।